दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के तरफ से प्रोजेक्ट 75 आई मतलब नेक्स्ट जनरेशन के छह डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को खरीदने को लेकर अपना तैयारी शुरू कर दिया गया है और इस बार भारत के सामने ऑप्शन के रूप में दो बेहतरीन सबमरीन है, जिनमें एक सबमरीन है जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स की तरफ से निर्माण किया हुआ टाइप 212, जबकि दूसरा सबमरीन है स्पेन के कंपनी Navantia के तरफ से निर्माण किया हुआ S-80 Plus क्लास के सबमरीन। और बेसिकली दोस्तों, इन दोनों सबमरीन को ही प्रोजेक्ट 75 आई में एक स्ट्रॉन्ग दावेदार के रूप में देखा जा रहा है, लेकिन प्रोजेक्ट 75 आई असल में इन दोनों देशों में से उसी देश को मिलेगा जो भारत के सामने सबसे बेहतरीन सबमरीन के साथ साथ सबसे बेहतरीन ऑफर रखेगा। अब दोस्तों, ऑफर के बारे में तो हम अभी से कुछ नहीं कह सकते, लेकिन अगर इन दोनों देशों के सबमरीनों को कंपेयर किया जाए तो एटलीस्ट ये जानकारी मिल जाएगा कि इन दोनों सबमरीनों का क्षमता क्या है और इनमें से कौन सा सबमरीन Indian navy के लिए बेस्ट होगा। और बेसिकली दोस्तों, ये जो कंपेरिजन है ये असल में तीन फैक्टरों के ऊपर होगा, जिनमें एक तो है इसका प्रोपल्सन सिस्टम, मतलब जहाज में इस्तेमाल होने वाले इंजन और उसके मोटर्स के कैपेबिलिटी, जबकि दूसरा है जहाज में इस्तेमाल होने वाले हथियार और तीसरा है इसके ऑपरेशनल कैपेबिलिटी। अब दोस्तों, यहाँ पे प्रोजेक्ट 75 आई को अगर देखा जाए तो इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत Indian navy करीब करीब छह नेक्स्ट जनरेशन के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को अपने बेड़े के लिए चाहता है, जो खाली टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर ना हो बल्कि साथ ही साथ इसमें स्टेल्थ technology और बेहतरीन हथियार भी हो। इवन दोस्तों, इन सबमरीनों को भारत में ही Make in India initiative के अंतर्गत बनाया जाना है, जिसके लिए कंपनी को टेंडर के अंतर्गत भारत को ट्रांसफर ऑफ technology भी करना पड़ेगा। और यहाँ पे ऑप्शन के रूप में भारत के सामने जो दो सबमरीन है, मतलब टाइप 212 और S-80 Plus क्लास के सबमरीन, अगर देखा जाए तो जनरली इन दोनों सबमरीनों के पास ही Indian navy के जरूरतों को पूरा करने का क्षमता है, क्योंकि दोस्तों इन दोनों सबमरीन को ही दुनिया के one of the most advance और मॉडर्न सबमरीनों में गिना जाता है। दोस्तों, टाइप 212 सबमरीनों को अगर देखा जाए तो ये जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के तरफ से डेवलप किया हुआ एक एडवांस डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है, जो कि एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम और बेहतरीन स्टेल्थ डिजाइन के साथ है। इवन जर्मनी के कंपनी की तरफ से सबमरीन को नॉन मैग्नेटिक मेटल्स के साथ बनाया गया है, ताकि ये मैग्नेटिक डिटेक्शन सिस्टम्स को भी अवॉइड कर सके और इसे डिटेक्ट कर पाना और मुश्किल हो। हालांकि इसके अलावा सबमरीन के स्टेल्थ फीचर को इंक्रीज करने के लिए इसमें ऐसे टाइलिंग का काम किया गया है, जो कि एकॉस्टिक सिग्नेचर को रिड्यूस करता है, जिससे कि सोनार के द्वारा भी पानी के अंदर इन सबमरीनों को डिटेक्ट कर पाना लगभग लगभग नामुमकिन हो। वहीं पे दूसरी तरफ s-80 Plus क्लास के सबमरीन को स्पेन के कंपनी Navantia ग्रुप के तरफ से निर्माण किया गया है और इन सबमरीन में भी Navantia के तरफ से कई तरीके के मॉडर्न टेक्नोलॉजियों का उपयोग किया गया है और इन टेक्नोलॉजियों के कारण भी s-80 Plus क्लास के सबमरीनों को दुनिया का one of the most advance और मॉडर्न सबमरीनों में गिना जाता है। हालांकि दोस्तों, इसके स्टेल्थ फीचर को इंप्रूव करने के लिए Navantia ग्रुप की तरफ से दूसरे टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें Navantia ग्रुप की तरफ से इसके हल के डिजाइन को इस तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है कि केवल मात्र ये नॉइस को ही रिड्यूस नहीं करता है, बल्कि इसके साथ साथ सबमरीन के जो परफॉर्मेंस है वो भी इंक्रीज होता है। Navantia ग्रुप की तरफ से एडिशनली इन सबमरीनों में state of the art sonar system और सेंसर्स एरे को लगाया गया है, जो कि सिचुएशनल अवेयरनेस को और एनहांस करता है। अब दोस्तों, दोनों सबमरीनों के अगर प्रोपल्सन सिस्टमों को कंपेयर किया जाए तो नो डाउट इन दोनों सबमरीनों में ही एडवांस तरीन प्रोपल्सन सिस्टमों का उपयोग किया गया है, दोनों ही डीजल इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन सिस्टम वाले सबमरीन है मतलब इसमें डीजल इंजन और इलेक्ट्रिक बैटरी का उपयोग किया गया है, जिसके सहारे ये सबमरीन पानी के नीचे आगे बढ़ता है। पर दोस्तों, इस तरीके के डीजल इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन सिस्टम में भी कई सारे अंतर होता है, जैसे कि अगर टाइप 212 सबमरीनों को देखा जाए तो इसमें जर्मनी के तरफ़ से सरफेस ऑपरेशन के लिए एक फ्यूल एफिशिएंट डीजल इंजन का उपयोग किया गया है, जो कि पानी के सतह के ऊपर सबमरीन को आगे बढ़ने में मदद करता है, जबकि पानी के नीचे साइलेंटली आगे बढ़ने के लिए इसमें साइलेंट इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल किया गया है, जो कि केवल मात्र पानी के नीचे ऑपरेशन में ही मदद नहीं करता है, बल्कि जहाज़ को और साइलेंट रखता है। हालाँकि इसके अलावा U two one two AC class के सबमरीनों में जर्मनी के तरफ़ से एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम मतलब एआईपी सिस्टमों का भी उपयोग किया गया है, जो कि एक तरीके के ऐसे सिस्टम है जो पानी के नीचे बिना हवा के ही जनरेटर को इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में मदद करता है। बेसिकली इसमें एक केमिकल रिएक्शन के द्वारा पानी को तोड़ के उससे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन निकाला जाता है और उसी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का उपयोग करके ये fuel cell based air independent propulsion system पानी के नीचे सबमरीन को आगे बढ़ने में मदद करता है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि इंडिया के प्रोजेक्ट 75 आई का एक महत्वपूर्ण क्लॉज भी ये एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम है। अब यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि बिना एआईपी सिस्टमों वाले जो सबमरीन होता है वो पानी के ऊपर जहाँ पे डीजल इंजनों के साथ चलता है और पानी के नीचे बैटरीज के सहारे चलता है तो वहीं पे ये जो बैटरी है ये कुछ ही घंटे के चार्ज को स्टोर कर सकता है और मैक्सिमम से मैक्सिमम 48 से बहत्तर घंटे के बाद इन सबमरीनों को पानी के ऊपर आना होता है और अपने जनरेटर के सहारे बैटरीज को फिर से चार्ज करना पड़ता है। पर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों के सहारे ये जो सबमरीन है ये पानी के नीचे कम से कम दो से तीन हफ़्ते तक रह सकता है और इससे सबमरीनों को बार बार पानी के सतह के ऊपर आना नहीं पड़ता है, जिससे कि लॉन्ग एंड्योरेंस में पानी के नीचे के मिशन को जहाँ पे अंजाम दिया जा सकता है तो वहीं पे दुश्मन से भी अपने आप को छुपाए रखा जा सकता है। दूसरी तरफ़ दोस्तों s-80 plus class के सबमरीनों को भी देखा जाए तो इसमें भी डीजल इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन सिस्टम का उपयोग किया गया है, जो कि सबमरीन को पानी के ऊपर ऑपरेट करने में मदद करता है, जबकि इसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम के रूप में बायो इथेनॉल स्टेल्थ technology का उपयोग किया गया है। और इसमें जो technology है उसे बायो इथेनॉल रिफॉर्मिंग technology कहा जाता है और इन सिस्टमों के साथ ये जो s-80 plus class के सबमरीन है, ये फोर नॉट के अधिकतम रफ्तार में पानी के नीचे करीब करीब तीन हफ़्ते तक छुपा रह सकता है। और दोस्तों, ये जो bio ethanol based air independent propulsion system है, ये बेसिकली सबमरीन के स्टेल्थ फीचर को और मज़बूत करता है और एक तरीके से पानी के नीचे लंबे समय के मिशनों को अंजाम देने में भी सबमरीन को मदद करता है। अब दोस्तों, इन सबमरीनों के अगर हथियारों को कंपेयर किया जाए तो नो डाउट इन दोनों सबमरीनों में ही काफ़ी ताकतवर तरीन हथियारों का उपयोग किया गया है। दोनों ही सबमरीन लंबे दूरी के टॉर्पेडो जैसे कि D M two A four heavy weight torpedo और M K forty eight heavy weight torpedo से लैस है। इवन ये submarine black shark torpedo spearfish torpedo even Exocet जैसे मिसाइल और टॉमहॉक जैसे मिसाइलों को भी अपने अंदर एकोमोडेट कर सकता है। वहीं पे दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि जो टाइप सबमरीन है, इसमें असल में जर्मनी के तरफ से D M two four A heavyweight torpedo और black shark advance heavyweight torpedo का उपयोग किया गया है, जबकि इसके अलावा ये जो सबमरीन है ये I D A S guided missile systems को भी दाग सकता है, जो कि सबमरीन के एक सेल्फ डिफेंस कैपेबिलिटी है, जो कि एयरबॉर्न थ्रेट से सबमरीन को बचा सकता है। ओरिजिनली दोस्तों इस तरीके के सबमरीनों से निकलने वाले मिसाइलों का उपयोग हेलीकॉप्टरों के खिलाफ, खास करके लाइट वेट टॉर्पीडो से लैड एल एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टरों के खिलाफ किया जाता है। जबकि s-80 Plus क्लास के सबमरीनों को अगर देखा जाए तो इसमें स्पेन के Navantia ग्रुप के द्वारा सेम टॉर्पीडो का उपयोग किया जा रहा है। और आप लोगों को बता दूं कि इन टॉर्पीडो के अलावा इन सबमरीनों के पास हार्पून मिसाइल मतलब U G M eighty four subsonic Harpoon block two मिसाइलों को दागने का क्षमता है। और दोस्तों सबसे आखिर में अगर इन सबमरीनों के ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को जांचा जाए तो आप लोगों को बता दूं कि U-212 सबमरीन जो है वो एक बेहतरीन स्टेल्थ और मैन्यूवरेबिलिटी के साथ एक ऐसा सबमरीन है जो कि एंटी सबमरीन वॉरफेयर के खिलाफ भी काम कर सकता है और रिकॉनेसेंस मिशंस को भी अंजाम दे सकता है। इसका साइज भी काफी कॉम्पैक्ट है और इसमें एडवांस सेंसर सूट का उपयोग किया गया है, जिससे कि इसकी ऑपरेशनल इफेक्टिविटी जहां पे बढ़ जाता है तो वहीं पे ये साइज में छोटा होने के कारण शैलो वाटर में भी काफी बेहतरीन ढंग से काम कर सकता है। U-212 सबमरीनों को ऑपरेट करने के लिए केवल मात्र 27 क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिन कारणों की वजह से एक तरीके से आप ये भी कह सकते हैं कि कम से कम क्रू मेंबर के साथ ये सबमरीन पानी में बेहतरीन ऑपरेशंस को अंजाम दे सकता है। ऊपर से दोस्तों ये जो सबमरीन है केवल मात्र 1830 टन का है, जबकि दूसरी तरफ अगर स्पेन के Navantia ग्रुप की तरफ से निर्माण किया हुआ एस एटी क्लास के सबमरीनों को देखा जाए तो ये अपने लॉन्ग एंड्योरेंस और एनहेंसमेंट के लिए जाना जाता है और ये पानी के नीचे लंबे रेंज के पेट्रोलिंग को और एक्सटेंडेड डिप्लॉयमेंट को अंजाम दे सकता है। वहीं पे दोस्तों इस तरीके के सबमरीन को ऑपरेट करने के लिए थोड़ा अधिक क्रू मेंबर का जरूरत होता है, लेकिन ये जो s-80 Plus क्लास के सबमरीन है ये आठ एडिशनल मिशन क्रू को भी कैरी कर सकता है, जो कि इन सबमरीनों के लिए एक तरीके से पॉजिटिव बात है। हालांकि दोस्तों वहीं पे अगर s-80 Plus क्लास के सबमरीनों को देखा जाए तो ये वजन में U-212 सबमरीनों के मुकाबले में थोड़ा अधिक भारी है और आकार में थोड़ा बड़ा है, लेकिन दोस्तों इंडिया के जो टेंडर है इसमें इस तरीके का कोई क्लॉज नहीं रखा गया है जो कि वजन के कारण सबमरीनों को टेंडर में कमजोर दिखाए। पर दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि दोनों सबमरीनों को ही इस टेंडर में कुछ चैलेंजों का सामना करना पड़ सकता है, जहां पे कि जर्मनी के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ट्रांसफर ऑफ technology है, क्योंकि जर्मनी भारत के कुछ शर्तों को मानने के लिए तैयार नहीं है। और आप लोगों को बता दूं कि भारत के कंपोनेंटों को भी इसमें इस्तेमाल करने को लेकर जर्मनी की तरफ से थोड़ा आनाकानी किया जा रहा है और वहीं पे जर्मनी इस सबमरीन के डील को गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के अंतर्गत चाहता है। जबकि दूसरी तरफ अगर s-80 Plus क्लास के सबमरीनों को देखा जाए तो इसमें भी स्पेन को कई सारे चैलेंजों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि स्पेन के सबमरीन में काफी बड़े मात्रा में अमेरिकी इक्विपमेंटों का उपयोग किया गया है और अगर अमेरिका स्पेन को अनुमति नहीं देता है तो स्पेन भारत के साथ ट्रांसफर ऑफ technology के डील के अंतर्गत आगे नहीं बढ़ पाएगा। अब दोस्तों ऐसे में आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के लिए जर्मनी के टाइप 212 CD क्लास के सबमरीन बेहतर होगा या फिर स्पेन के s-80 Plus क्लास के सबमरीन बेहतर होगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।